नमस्कार, जय हिंद, प्रणाम सभी साथियों को, स्वागत अभिनंदन सभी का। एक बड़ी खुशखबरी आप सभी साथियों के लिए कि राजस्थान जो पटवारी भर्ती है वो कब आएगी, फॉर्म कब भरे जाएंगे, EXAM कब होगा, कितने पदों पर होगी, सिलेबस क्या रहेगा, किसके थ्रू होने वाली है, संपूर्ण जानकारी के साथ मैं आप सभी के बीच में उपस्थित हूं। बिल्कुल सभी साथी एक बार के लिए सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप जिस परिवार पर आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं उसी परिवार के ऊपर आपके लिए क्लासें भी अवेलेबल करवा दी जाएगी। लगातार क्लासें होगी जिससे आप ऑनलाइन भी अपने घर बैठे आराम से पढ़ सकते हो। तो एक बार के लिए सभी साथीगण सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, जो आप सभी के लिए खुशखबरी, क्योंकि हालांकि पद चाहे थोड़े आओ, मैं तो कह रहा हूं सरकार से, आप हमारी तो जहां तक अगर आवाज पहुंची तो हम कहते भी हैं भाई पद चाहे थोड़े आ जाओ, दो हजार आ जाओ, तीन हजार आ जाओ, चार हजार आ जाओ, पांच सौ आ जाओ, कितने ही आओ, बस भर्ती आती रहनी चाहिए, ताकि विद्यार्थी को ऐसे लगे वो उसकी लगन से वो अपनी तैयारी करे और वो अपनी कंटिन्यूटी रखे। भाई मेन उद्देश्य यही होता है। अब आप तीन साल भर्ती नहीं निकालते तो तीन साल में पचास प्रतिशत तो सीधी सी बात है पढ़ाई छोड़ देते हैं, घर वाले बेचारे मजबूरन हो जाते हैं, हाँ लड़कियों की शादी हो जाती है, तो इसलिए जरूरी है भैया ना। तो पटवार भर्ती CET में शामिल होगी। क्वेश्चन मार्क साफ है, मैंने आज से एक डेढ़ एक साल पहले बोला था, शायद एक साल पहले की बात है, मैंने कहा था। बहुत बार विद्यार्थियों ने कहा वो तो जलदाय के अंदर लिखा हुआ है, वो लिखा हुआ है, मेरे वीडियो के नीचे कमेंट भी ऐसे किए थे, आपको पता नहीं है सर, आपने तो ऐसे ही कर दिया, बच्चों को गुमराह कर कर चले गए आज तो आप। अरे मैंने कहा भैया होगी ये CET में शामिल होगी, ये जलदाय विभाग हो चाहे कौन सा फलदाय विभाग हो, पटवारी भर्ती CET में शामिल होगी। अब अपने को क्या करना है कि मैं अभी अपने उसके ऊपर पूरी जानकारी लेंगे, कितने पद रहेंगे। फिर उसकी बात आई गुरुजी EXAM कब तक होगा, थाने बड़ो बेरो पट्टी हुआ गुरुजी थाने पहले ही पतो चल गयो EXAM कब होगा। हाँ जी पहला ही पतो चल गयो, अपन पतो जदी चला है जब आपने कोई सूचना आवे। अब सूचना आई है, परीक्षा तक अपनी रणनीति क्या रहने वाली है। सबसे पहले आप सभी साथियों को बता देता हूं, पटवार भर्ती अपनी आ चुकी है। पटवार भर्ती की बेहतरीन अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं अर्जुन बेंच। सिखवाल जी सर के निर्देशन में अपने ये अर्जुन बेंच आपके लिए रहेगा, क्योंकि आप ये जो भर्ती है वो CET के थ्रू होगी। पहली बात, ये भर्ती CET के थ्रू होगी तो CET पहले आपको पास करनी पड़ेगी। अब CET स्नातक स्तर है तो CET स्नातक स्तर के साथ साथ पटवारी भी आपके लिए नाम मात्र निःशुल्क, मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं कि निःशुल्क ही एक प्रकार से ये, क्योंकि CET की भी तैयारी साथ में हो जाएगी, पटवारी की भी साथ में हो जाएगी। गुरुजी क्या कुछ रहने वाला है ये लीजिएगा, नाम मात्र शुल्क मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए। गुरुजी क्या रहेगा, ये तीन दिवसीय ऑफर है, तीन दिवसीय ऑफर रहेगा आपका इकतीस जुलाई से दो अगस्त तक, यानी कि ये ऑफर आज से शुरू हो चुका है अपना। वैसे आज अभी आप जाओगे Sikhwal online hub ऐप के अंदर, वहां पर आपको ये ऑफर आपको मिल जाएगा। जैसे ही ओपन करोगे सामने स्लाइड मिलेगी, आप अर्जुन बेंच को ज्वाइन कर सकते हो। सबसे बेहतरीन खास बात रहेगी, सारे रिकॉर्डेड जो ये कोर्स है वो रिकॉर्डेड है, क्योंकि आपको लाइव के अंदर विद्यार्थी क्या करते हैं, एक अध्यापक भी पढ़ाएंगे तो कमेंट पढ़ने में और समय भी लग जाता है, कोई डाउट रह जाता है तो विद्यार्थियों के लिए डाउट सेशन अलग से लाइव लगाएंगे इसमें, है ना। कंप्लीट पीडीएफ रहेगी, जितनी भी क्लास की पीडीएफ है वो भी रहेगी, कंप्लीट रिकॉर्डेड कोर्स रहेगा, पूर्णतः नया पैटर्न है, जैसे नया जीके तो नया ही रहेगा क्योंकि हमारी किताबें भी आती है तो भी आप सभी को पता है, है ना। और पेट, पेपर पैटर्न के आधार पर संपूर्ण कोर्स और पूर्णतः नए जिलों और संभागों पर आपका ये कोर्स रहने वाला है। अभी आप देखिएगा सिलेबस पहले पटवारी का है क्या, सूचना आ चुकी है पटवारी की, मैं अभी आपको बताऊंगा पटवारी वाली सूचना भी। पर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का जो पीछे का जो सिलेबस था पटवार सीधी भर्ती, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो कोई बात नहीं, हमारे टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा Sikhwal Online Hub, वहां पर आपको मिल जाएगी पीडीएफ, इसकी फोटो भी मिल जाएगी। इसके अंदर क्या रहेगा, परीक्षा की स्कीम और विस्तृत पाठ्यक्रम, general science, history, polity, geography of India, general knowledge, current affair, ये कहां पर है, यानी कि वेटेज, इसका जो वेटेज रहेगा 25%। कहने का मतलब एग्जाम के अंदर 150 प्रश्न आएंगे। भाई पटवारी एग्जाम के अंदर कितने प्रश्न है, 150 प्रश्न आपके रहने वाले हैं, ध्यान रहे 150 प्रश्न रहेंगे आपके, लग 25% वेटेज रहेगा आपका इंडिया जीके और साइंस का। कहने का मतलब ऊपर से ऊपर आपके 38 क्वेश्चन आएंगे और 76 नंबर के होंगे, ठीक। फिर उसके बाद ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कल्चर और पॉलिटिक्स किसकी आएगी, राजस्थान की। इसका जो वेटेज रहेगा वो रहेगा 20%, मतलब इस एग्जाम का प्रतिशत कितने प्रतिशत इसका राजस्थान जी के आएगा, 20% आएगा, प्रश्न आएंगे 30 और नंबर रहेंगे 60 के, यानी प्रत्येक प्रश्न 2 अंक का। हो सकता है आगे सिलेबस भी चेंज हो जाए, अभी तक ये जनरल इंग्लिश और हिंदी वेटेज 15, 22 क्वेश्चन आएंगे 44 नंबर के, ठीक। Mental ability, reasoning, basic numerical efficient यानी कि मैथ और रीजनिंग 30% वेटेज सबसे ज्यादा रहेगा इसका, और आपके टोटल जो क्वेश्चन आएंगे 45 क्वेश्चन आएंगे और 90 मार्क्स के होंगे, ठीक है। बेसिक कंप्यूटर आपका 10% रहेगा, इसके प्रश्न आएंगे 15, 30 अंक के होंगे, यानी 150 अंक का आपका पेपर होने वाला है और 300 आपके क्या हो, 150 प्रश्न आएंगे और 300 क्या रहेंगे आपके अंक रहेंगे, ध्यान रहे। अब CET में क्या है देखना, ये आ रहा है CET के अंदर सारी चीजें, ये वाली सारी आ रही है, इंग्लिश हिंदी आ रहा है, मैथ और रीजनिंग आ रही है, उसके अलावा बेसिक कंप्यूटर भी आ रहा है, आ रहा है कंप्यूटर, तो सारी चीजें कॉमन तो है, बढ़िया तरीके से पढ़िएगा। इसीलिए मैंने कहा आपको अर्जुन बेंच के बारे में, क्योंकि अर्जुन बेंच आपके लिए बेहतर रहेगा। फिर गुरुजी अभी आपने तो बताया ही नहीं, अभी सिलेबस बताया आपने, बिल्कुल सिलेबस बताया तो ये लीजिएगा। आज का ही ट्वीट है अधीनस्थ बोर्ड के चेयरमैन आलोक राज जी का। आलोक राज जी ने कहा कि आगामी पटवारी परीक्षा CET बेस होगी, यानी कि आगामी जो आपकी पटवारी भर्ती है वो CET के अंदर शामिल है। गुरुजी CET कौन सी है, स्नातक स्तर, भाई CET स्नातक स्तर के ऊपर ये आपकी भर्ती होगी, ठीक। उन्नीस सौ तिरसठ पद है, हालांकि हमेशा ही याद रखना, विभाग हमेशा एक बात कहता है कि भाई पद कम या ज्यादा किए जा सकते हैं, तो आज तक कभी किसी भर्ती में कम तो हुए नहीं है, तो ज्यादा ही होंगे, ये तो तय ही है। क्योंकि इसके पीछे एक कारण और बता देता हूं मैं, मेरी साइड की बता देता हूं, हनुमानगढ़ की। मेरे ध्यान में ऐसे अभी हाल फिलहाल पांच छह अध्यापक हैं जो पहले पटवारी थे, पिछली भर्ती में लगे थे, ये 2019 वाली आई थी ना, इसके इस भर्ती में लगे हुए थे, या फिर इसके बाद में कोई अगर भर्ती आई है तो मेरे हिसाब से यही थी लास्ट, इस भर्ती में लगे क्योंकि ज्वाइनिंग उनको लेट ही मिली थी, फिर वो बन गए अध्यापक, तो उन्होंने पटवारी से इस्तीफा दे दिया, बोले नहीं अपने को नहीं चाहिए, अपने मास्टर ही बने रहेंगे। हालांकि कोई उन्नीस सौ ने तो दे दिया होगा इस्तीफा, क्योंकि वो अध्यापक लगे सारे के सारे। अब नॉर्मल सी बात है, पद ये बढ़ेंगे, बढ़ेंगे तो लगभग तीन हजार पार जाएंगे, ये सत्ताईस सौ के आसपास पहले चर्चा थी तो तीन हजार प्लस आएंगे, लास्ट तक देख लेना चाहिए। आज की बात याद रख लेना, मैं स्क्रीनशॉट नहीं डालने वाला हूं आपके लिए कि भाई मैंने उस दिन कह दिया था, आप तो सिर्फ इतना देखिएगा तीन हजार पद ना हो जाए तब अपने को आकर कह देना। फरवरी या फिर मार्च में दो हज़ार पच्चीस में परीक्षा कराने का प्रयास होगा। कहने का मतलब फरवरी और मार्च अपने पास में पड़े हैं कम से कम आज से लगाकर छह माह, और छह माह के अंदर हम बढ़िया तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि पहले CET करनी पड़ेगी और पहले अगर ये करते हैं तो उसके लिए ये जरूरी है, क्योंकि CET पास करने के लिए आपके पास चाहिए चालीस प्रतिशत अंक, जो कि कल मुख्यमंत्री भजनलाल जी शर्मा ने कर दिया था कि प्रदेश में युवाओं को सरकारी भर्तियों में अधिक अवसर प्राप्त हो सके, इसलिए CET को प्रावधान को बदला है हमने। न्यूनतम अंक पात्रता चालीस प्रतिशत रखा है जनरल और ओबीसी वालों के लिए, और एससी एसटी के लिए कितना रखा है, एससी एसटी के लिए रखा है पैंतीस प्रतिशत अंक। तो जरूरी है भैया, ये तो आ जाएंगे, लेकिन आगे वाली तैयारी अपने को करनी पड़ेगी। तैयारी से बेहतर यही है, बढ़िया तरीके से अभी डाउनलोड कर लीजिएगा सिखवाल एजुकेशन हब और बढ़िया तरीके से जुड़ जाइएगा। आज ही बेंच ज्वाइन कीजिएगा, ये वाला बेंच। अधिक जानकारी के लिए seven eight seven eight nine one eight seven two three पर आप कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। बाकी अन्य कोई आपको जानकारी चाहिए कमेंट बॉक्स के माध्यम से कर दीजिएगा, बेहतर रहेगा। ये तीन दिवसीय महाऑफर आप सभी के लिए रहने वाला है, ज्वाइन जरूर कीजिएगा। नाम मात्र शुल्क के साथ में विषय विशेषज्ञ टीम जो लेखक हैं वो आपको पढ़ाने वाले हैं। बाकी आपको मैंने बता दिया, हमारे राजस्थान पटवारी के अंदर सिखवाल पब्लिकेशन की ओर से हमेशा से बुकें बहुत बेहतरीन आती है, पीछे आती रही है, आगे भी आती रहेगी। अगर आप मॉडल पेपर भी निकालना चाहते हो तो मॉडल पेपर की बुक है वो आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो, ऐप के माध्यम से भी, और ध्यान रहे आप ऑफलाइन भी कहीं से भी प्राप्त कर सकते हो। अगर आपके ऑफलाइन नज़दीकी नहीं मिली है तो आप ऑनलाइन इसको ऑर्डर कर सकते हो। उन्नीस सौ पेपर वाली है, सिखवाल पब्लिकेशन की ये पुस्तक है, ठीक है। तो आप ये पुस्तक भी मंगवा सकते हो, आप बढ़िया तरीके से बेंच भी ज्वाइन कर सकते हो। उसमें आपको क्या होगा, पूरी क्लास ही हो जाएगी, सिलेबस आपके पास हो जाएगा, एक बार पढ़ो, रिवीजन करते रहो बार बार, बस सारी चीजें आपको इसमें मिल जाएगी, ठीक है। और पद वगैरह मैंने बता दिए, लास्ट तक आपके कराने का विचार है, ये मैंने इसके वीडियो के अंदर पूरी जानकारी आप सभी को बता दी है कि मामला क्या है और सिलेबस भी बता दिया। फिर उसके बाद आगामी पटवारी भर्ती परीक्षा CET बेस होगी, आपको बता ही दिया, ठीक है। तो पद कितने होंगे ये सारी आपको जानकारी दे दी है। धन्यवाद सभी साथियों, मेरे हिसाब से सभी को समझ में आ गई होगी। बाकी आप बड़े तरीके से पढ़िएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, खेलते रहिएगा। फिर मिलते हैं, खमा गणेशा।